तो बच्चों फिर सुरू करते हैं क्या हम लोग पढ़ रहे थे अल्टरनेटिंग करेंट जब परिपत में सुध धारिता हो ये टाउपिक ओवर किये थे जब परिपत में क्या हो और प्रतरोध हो और दोनों श्रणी क्रम में हो उस सर्चा पर चलते हैं ठीक है वेन सर्किट कंटेंस ओनली इंडक्टेंस एल और रेजिस्टेंस आर और दोनों किसमें हो श्रेणी क्रम में हो यानि सही तरीके से आपको दिखाऊं इस तरीके से अब आप देख लें ऐसी कंडीशन में अगर इन्पुट के दोर पर वी वराबर वी जीरो साइन ओमेगा टी दिया जाता है वेटा तो देखिए ये यल है और ये आर है और आप देख लें कि दोनों में एक ही धारा बहेगी प्रेरकत में भी और प्रत्रोध में भी इंडक्टेंस में भी और रेजिस्टेंस में भी मैं मानता हूं कि इस वी का जो हिस्सा इस पर अपलाई हुआ वो वी यल हुआ और जो हिस्सा इस पर अपलाई हुआ बेटा वो वी सपिक्स क्या हुआ आर हुआ वी यल और वी आर हो गया अब आप इतना जानते हैं कि धारा और प्रत्रोध के सिरों पर लगाया गया ये दोनों कैसी कला में होगा, समान कला में होगा, आप देख चुके हैं, कि सुद्ध प्रत्रोद और धारा कैसी कला में होते हैं, समान कला में होते हैं, सुद्ध प्रत्रोद के सिरों के बीच जो वोल्टेज होता है, ठीक है, और धारा लगाया जाता है जो उस पर, वो दोनो कैसी कला में होते हैं समान कला में होते हैं यानि आर के सिरों के बीच विभुवांतर वी आर और धारा जो आर में बह रही है दोनों कैसी कला में होगी समान कला में सीधे फेजर ग्राफ बनाते हैं बेटा आई और इसी पर आपका होगा कौन वी आर दोनों कैसी कला में होगा सम अग्रगामी होगा, ये बेटा, VL, ये धारा से 90 डिगरी क्या होगा बेटा, अग्रगामी होगा, समझ सके, इन दोनों का, इन दोनों का जो नेट होगा, परणामी होगा, रिजल्टेंट होगा, वो इनके बीच से जाएगा, ये, ये बेटा, V, ये इन दोनों का परणामी है ठीक है यानि आपने देखा कि नेट वोल्टेज धारा से क्या है अग्रगामी है कितना अग्रगामी है मैं क्या जानूं माल लेता हूं कितना अग्रगामी है फाई अग्रगामी है लेकिन इतना हमको पता लग गया कि सुध ठीक है जब परिपत में सुध प्रत्रोथ और प्रि को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए अब हम लोग क्या चीज पढ़ते हैं इसमें अब हम लोग इसमें ये चीज पढ़ेंगे कि भाई net voltage निकालने का formula क्या है तो बहुत simple है net voltage निकालने का क्या formula देखिए आप जान दीजिए ये सब को पता है यहां से एक लंब डाल दीजिए डाल देंगे ये वील है ये भी कितना ही होगा ये लंब भी वील ही होगा अब सब लोग को पता होना चाहिए मुझे ये सब बताना नहीं है गलत बात मत करिए अगली बार से नहीं बताओंगा बस इस बार बता दे रहा हूँ V बराबर V R Square प्लस V क्या L Square यह V V L तो यह भी V L होगा सम्मिती के नियं से ठीक है तो Kern का Square यही परिणामी है Kern का Square बराबर Langisquare और P engage आप जानते हैं क्या जानते हैं आप इस चीज़ के बारे में एक चीज़ ये जानते हैं कि यहाँ पर गौर करिएगा प्रतिवाधा होगी प्रतिवाधा की जगा क्या होगी यहाँ प्रतिवाधा होगी और प्रतिवाधा जड़ बराबर कितना होगा अंडर रूट आर स्क्वाइर प्लस एक्सल स्क्वाइर यह सब पढ़ा चुका हूँ है डिटेल में नहीं जा पाऊँगा प्रतिबादा होगी ऐसे परिपत्थों में प्रतिबादा का काम ऐसे परिपत्थों में जो करेगा वो प्रतिबादा होगा प्रतिबादा यल की कारण प्रतिबादा पर किसकी कारण है? आर गेगान. दोनों की कारण जो संयूक्त प्रतिलों थे हैं, उचे प्रतिबाधा कहते हैं जड़, ठीक है, impedance बोलते हैं, प्रतिबाधा को इसको, क्या बोलते हैं? impedance बोलते हैं, इस प्रतिबाधा का मात्रक और इसका जो व्यूतकरम होगा प्रतिबाधा का वन बाई क्या जड़ इसको प्रवेश्यता बोलते हैं एड्मिटेंस बोलते हैं क्या बोलते हैं प्रवेश्यता इसका मात्रक वई इनमर्स होगा प्रवेश्यता ठीक है अब आप एड्मिटेंस कह दें कुछ भी दिखा दें एसे दिखा दें हमको कोई फरक नहीं पड़ता इससा कोई लीगल और अथांटिक डी प्रजेंटेशन नहीं दिया हुआ है ठीक है इतना मैं जान गया क्या चीज कि वोल्टे जिसमे अग्रगामी है किस से धारा से जाहे कहें तो धारा पस्चगामी है किस से वोल्टे से कितना पस्चगामी है फाई ठीक है अगर आपको फाई निकालना है तो बहुत इजी है फाई निकालना ये फाई निकालना देखिए कैसे निकल जाएगा टैन फाई बराबर क्या होता है लंब बटे क्या होता है आधार ये कितना है वी आर है ठीक है वी यल वराबर आई इंटू एक्सल और वी आर वराबर आई इंटू क्या होगा आर होगा ठीक है आई आई क्या हो जाएगा कट जाएगा टैन फाई ये कितना कलांतर का अंतर है कितने कलाओं का अंतर है मतलब कला लगता है किसी को बहुत अधिक दिक्कत होगी इसमें आप जरा सा आगे बढ़ते हैं ठीक है आप ये सरकीट कंप्लीट हो गया जब परिपत में सुद्ध प्रत्रोध हो और कौन हो प्रेरकत हो सारी चीज़ें बता दी आपको अब देखिए वेटा आप पढ़ते हैं क्या जब परिपत किस प्रकार का हो कि जब परिपत में आपके धारिता सी हो और प्रत्रोध क्या हो आर्दोनों स्रणी क्रम में धारिता हो परिपत में कैपैसिटन्स हो वें सर्कीट कंटेंस कैपैसिटन्स सी एंड रेजिस्टन्स परत्रोध रेजिस्टन्स आर्दोनों हो और दोनों किस क्रम में हो श्रेणी क्रम में यानि श्रीज में हो सर्कीट का फीगर अगर आपको दिखाएं कौन-कौन जुड़ा हो बेटा इसमें, दोनों, धारिता भी और प्रत्रोद भी, ये बेटा, टोटल वोल्टेज वी दिया है, दो में क्लासिफाई होगा, वी-सी और वी-ार, इम सॉरी, ये बेटा, वी-सी और क्या, वी-ार, बहुत सिंपल है, आप जानते हैं, कि इसके सिरों, प्रत्रोद के सिरों के बीच, विहोवानतर और धारा, दोनों कैसी कला में होगी, समान कला में होगी, फिर आप क्या जानते हैं, ये भी जानते हैं, कि संधारित्र के सिरों के बीच, जो आपका विवानतर होता है, धारिता को सिरों के बीच, जो वोल्टेज होता है, वो नब्बे अंस पस्च गामी होता है, ठिक, वी-सी और वी-ार का जो रिजल्टेंट होगा, वो नीचे से जाएगा यानि इस बार मामला गया है पलट ये पिछली बार का यानि नेट वोल्टेज धारा से पश्च गामी हो गया ठीक है किस पोजिशन में हो गया लैगिंग पोजिशन पे हो गया यानि कह सकते हैं करेंट जो हो गया वो आपका अगर गामी है लिडिंग स्टेट में है ये हो गया आपका, कितना है ये तुम्हाई मुझे नहीं पता, ये तो निकालना पड़ेगा, कलांतर कितने का net voltage और current के बीच ये आपको निकालना पड़ेगा, बहुत tough नहीं है, बहुत easy है, आप net voltage जानने पहले, ये net voltage आपका, आप चुकी detail तो पढ़ नहीं रहा हो, क्या क्या चीज रहे हैं, पढ़ रहे हैं क्या बेटा, पढ़ रहे हैं booster class, इसलिए थोला सा तेजी से देखो, जड़ बराबर क्या होगा इसमें, under root xc square, और प्लस क्या होगा बेटा, r square, जड़ बराबर एक और formula, one upon omega c square, और प्लस क्या square, r square, ये जड़ आ गया आपका, इसके ब अब देख लेते हैं जड़ा सा एक चीज और बेटा, कि हम 5 कैसे निकालें सर, 5 कैसे निकालोगे, ये 5, बहुत easy है, 5 बराबर, ये यहां से जड़ा से लंब डाल दो, ये, अगर ये आपका VC है, तो ये भी आपका कौन ही है, VC है, ठीक है, ये भी VC है, कैसे निकालनेंगे 5, बहुत simple है, निकालना, 5 निकालना, हम जानते हैं, 10, 5 बराबर, लंब VC अपान आधार, ये बेटा, ये VR है, ये, ये तो VR है, रख दीजिए, आप जानते हैं, I into XC, अपान I into R, आई, आई, कट जाएगा, 10, 5, 5 निकालने के लिए, फार्मला है बेटा, XC बराबर, 1 अपान ओमेगा सी अपान R, बराबर, 1 अपान ओमेगा सी R, अगर आप चाहें, तो ओमेगा 2 पाई F, रख सकते हैं, into क्या, I'm sorry, ये R नहीं, हाँ, यहाँ तो रखना ही पड़ेगा, 2 पाई F, और क्या बेटा है, R, ये इतना टोटल हो गया, आपका क्या निकालने के लिए, XC निक कालने के लिए, fine कालने के लिए, इन सब फार्मलों का आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, विदे नहीं लगता, किसी को इसमें कोई दिक्कत होगा, यानि जब परिपत में धारिता और प्रत्रोद दोनों हो, तो आप जान दे ये voltage पस्चिगामी होता है, किससे धारा स फोड़ा दिया, आप नेक्स्ट टाइट का सर्किट देखते हैं, अब देखते हैं, क्या चीज, जब परिपत में क्या क्या हो, जब परिपत में वें सर्किट कंटेंस ओनली इंड़क्टेंस, इंड़क्टेंस मतलब प्रेर कत्व, एल और कैपेसिटन्स, सी, और दोनों सिरीज में हो, स्रेणी करम में हो, उस समय की बात करते हैं, बहुत सिंपल इसका सर्किट है, यह देखें बेटा, दोनों सिरीज में हैं, इसके सिरों के बीच वोल्टेज वील, इसके सिरों के बीच वोल्टेज वीसी, और आप विधिवत तरीके से गानते हैं, क्या चीज़? कि हमेशा प्रेरकत्व के सिरों के वी जो वोल्टेज होता है, वो धारा से अग्रगामी होता है, वो भी 90 अंस, अग्रगामी, तो अग्रगामी के लिए इधर दिखाते हैं, वामावर्थ, दनात्मक कलाकोन को वामावर और संधारित्र के सिरों के वी जो वोल्टेज होता है, वो धारा से पश्चगामी होता है, 90, अब यह केस मैं मानता हूँ, अगर प्रेर्कत के सिरों के बीच वोल्टेज, संधारित्र के सिरों के बीच के वोल्टेज से जादा हो, और आप देखी रहे कोन केतना अंस है, 90, एक्सोंस, बहुत मिनात नहीं करनी है, अगर वी जादा हो किस से, वी सी से, तो परिणामी उपर रहेगा, वी ल माइनस वी सी, अगर वी सी जादा होता, वी ल से, तो ये परिणामी कहां से है, नीचे को दिखाते हैं, यह हो गया वी ल माइनस वी सी, यानि कि हम कह सकते हैं, नेट वोल्टेज, वी ल और माइनस के विटा, वी सी, नेट वोल्टेज, वी ल माइनस के विटा, वी सी ठिक, अब इस प्रकार से ये हो गया, अब मैं आप से एक चीज और कहूंगा, अब एक चीज और देख लिजे यहाँ पर, कि इस दसा में, जो हमारी प्रतिबाधा होगी, वो ये एक्सल माइनस एक्सी, इस दसा में, पहली वाली, एक्सल माइनस एक्सी, ये हमारा क्या होगा वेटा, ये है प्रतिबाधा, एक विशेश केस है प्रतिबाधा को लेकर के, एक विशेश केस क्या है प्रतिबाधा को लेकर, बताता हूँगा, वो, देखिए अब इस्पेसल केस जिसकी बात कर रहे थे बेटा वो ये था कि आपने देखा जड़ बराबर एक्सल और डिफरेंस या फिर माइनस ही कह दीजिए एक्सी काँसे केस में जब सरकिट में सुधप्रतरोद में संधारित्र और प्रिकप्त लगे हो ठिक अगर एक्सल बराबर क्या हो जाए एक्सी हो जाए तो यहाँ पूट करके देख लो XL बराबर XC हो गए मालों दोनों को A मालो तो A माइनस A बराबर कितना आ जाएगा Z बराबर 0 आ जाएगा अगर XL बराबर XC हो गया यह विशेश अवस्था है इसको कहते हैं किसकी अवस्था इसको वैद्धुत अनाद कहते हैं इस दसा को जब XL बराबर XC हो जाए Z बराबर कितना हो जाए 0 हो जाए इस दसा को वैद्यूत अनुनाद कहते है वैद्यूत अनुनाद कहते है electrical resonance कहते है अब कुछ सर्ते विसेश है XL बराबर XC पेटा XL मतलब omega L XC बराबर 1 upon omega C omega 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 square हो जाएगा omega इधर भेज़ दिया और यह हो जाएगा LC square हटा दो under root लगा दो LC omega बराबर होता है 2 pi F 1 upon under root LC बता चुका हूं सब बेटा इस अगर F बराबर यहां से निकाला जाए 1 upon 2 pi under root क्या LC इस आबर्ति को अनुनादी आबर्ति बोलते हैं ठीक है हिंदी में इसको बोलते है resonant frequency अनुनादी आबर्ति 1 upon 2 pi under root क्या बेटा LC ठीक है यह अनुनादी आबर्ति है LC circuit का इसको LC circuit बोलते हैं यह वाली circuit को इसमें L or क्या पाया था है? C पाया था है अब हम लोग देखेंगे बेटा सबसे last type का circuit ठीक है आखिरी circuit देखेंगे तो बच्चों आगे देखते हैं अगली और सबसे last type का circuit वो कौन सा circuit है? उस circuit का नाम है LCR circuit L C R circuit क्या है LCR circuit? Now we know about this actually when circuit contains in series watt, prayer कत्व, inductance, capacitance and resistance ये तीनों योनिट सी series में circuit contain करती हो और circuit जो input value है V बराबर V0 sin omega t और मैं मानता हूं कि inductance के terminals के बीच जो voltage है वो V suffix L है capacitance के terminals के बीच जो voltage है वो V suffix C है और resistance के terminals के बीच जो voltage है वो V suffix R है इस तरीके से इस तरीके से तीनों classify हो गए ये V की value तीनों में classify हो गई अब इनका जड़ा सा phasal diagram बनाते हैं मैंने दोनों को एक पर दिखा दिया फिर आप जानते हैं कि inductance यानि प्रेरकत के terminals के बीच का voltage capacitance के terminals के बीच के voltage से greater than हो उस condition में ये हमारा VL minus VC होगा net voltage यही तो आएगा बेटा कौन सा ये वाला exhaustience का अकलांतर था VL और किसके बीच VC के बीच मैंने मान रखा VL वड़ा है किससे VC से तो परिणामी उपर की ओर से जाएगा अब इन दोनों के बीच का जो क्या निकलेगा बेटा परिणामी निकलेगा वो इनके बीच से जाएगा ये ये net परिणामी हुआ आप देख सकते हैं कि net voltage धारा से अगरगामी है ठीक है कोई दिक्कत तो ही किसी को net voltage धारा से क्या है अग्रगामी है ठीक है कितना अग्रगामी है फाई भीस फाई की वैलू तो मुझे वने पिता निकाल के आपको दे दूँगा अब आप समझदार हो जाए फटाफट वी बराबर अंडरूट क्या मान सकते हैं अगर यहाँ पर आपको मैं प्रतिबाधा दिखा दूँ इंपिडेंस दिखा दूँ तो प्रतिबाधा की जो वैलू आएगी वो अंडरूट आर स्कॉयर प्लस एक्सल माइनस टैक्सी का होल स्कॉयर इसको थोड़ा सा ओर डिटेली करन में चलोगी अगर तो क्या आएगा बे होल स्कॉयर यह आजाएगा इतना और उसके बाद अब आपको इसी वक्त लगे हाँ दिखा देता हूं इसको फाई की वैल्यू को फाई कितना आएगा जड़ा सा गौर करिएगा इस फाई की वैल्यू को एक मिनट कलांतर कितना रहेगा यह रहा परिणामी वेटा इसी को यह वील था और यह वीसी था इसी वील माइनस वीसी को इधर भी खीज लो यह वील माइनस क्या है वीसी ठीक है यह फाई निकालना है तो आई यह टैन फाई VL माइनस VC अपान क्या बेटा V R यह लंब बटे आधार अब दिमाग लगाओ XL माइनस XC बटे क्या हो जाएगा R ओमेगा YL माइनस 1 अपान ओमेगा C अपान क्या होगा बेटा R होगा यहीं से निकल कर आएगा टैन क्या फाई अब चुकि बूस्टर दे रहा हूँ, कोई सब चीज फिर से नहीं दिखा पाऊंगा, अब हम लोग चलते हैं, चैप्टर में आगे बढ़ते हैं, आगे क्या पढ़ेंगे हम लोग? तो बच्चों, अब हम लोग क्या पढ़ेंगे? अब हम लोग पढ़ेंगे प्रत्यावरती धारा परिपत में शक्ति अथवा सामर्द, शक्ति अथवा सामर्द, पावर in alternating circuit, क्या पढ़ेंगे इसके बारे में? एक सिंपल सी चीज़ आप जानते हैं, किसी भी प्रत्यावरती परिपत में उर्जाव्याय की धर को, कितनी उर्जाव्याय होती है? प्रति सेकंड उर्जाव यह की दर को ही उस प्रत्यावर्थी परिपत की सक्ति अथवा क्या कहते हैं सामर्थ कहते हैं एकदम सिंपल सी बात है हम जानते हैं P वराबर V इंटू आई अगर वोल्टेज वोल्ट में हो अगर धारा एंपियर में हो तो पावर जो होगी हमारी वो वाट में होगी यह बहुत सामानेशी बात है अब चूकि एसी सरकृट कई टाइपस का होता है तो इकिक करके हम सारे सरकृट को क्या करेंगे देखेंगे बहुत आराम सी जब परिपत में केवल सुध प्रत्रोध हो तब शक्ति क्या होगी या सक्ति का सूत्र क्या होगा जब परिपत में सुध क्या हो वेटा प्रत्रोध हो बहुत सिंपल सी बात है आउसथ शक्ति VRMS into IRMS बहुत सामान निसा ये सूत्र है ठीक है बहुत आसानी से आप चाहेंगे तो वैल्यू इससे निकाल लेंगे बहुत सिंपली वैल्यू आएगा डिटेल्ड हलका से करने कहिए तो आप जानते हैं VRMS वी नाट बटे रूट टू IRMS I not upon root 2 that means to say V not I not upon 2 either you can write now here V not into I not it is the formula of the power when circuit contains only pure regis temps it is the formula for that time okay if we want to curve trace अगर आप इसका curve trace करना चाहते हैं आप जानते हैं कि जब परिपत में केवल प्रत्रोध होता है तो voltage और धारा समान कला में voltage और धारा ठीक है और आप जानना है जो power है वो V और किसके multi से मिला है I की तो ये V और ये कौन I तो अगर दोनों का multi करेंगे तो आपको मिलेगा P ये P के लिए हो गया बहुत आसानी से निकला आया लेकिन एक खास बात देखो voltage भी किसमे है तो पामर किसमें आएगी यानि वो भी कहा की ओर ही रहेगी उपर की ओर ही रहेगी इसको याद रखेगा बुक में बहुत बार समझ में नहीं आता V भी minus में है I भी minus में है लेकिन जब दोनों minus minus का multi कराओगे तो P किसमें आएगा प्लस में आएगा इसलिए उपर ही उसका भी कर्व ट्रेस के जाएगा सब को समझ में आ जाना चाहिए नहीं समझ में आता है तो comment session में comment करियेगा ठीक है चलिए आगे देखते हैं अब देखते हैं बच्चों सक्तिकाश्यूत्र जब परिपत में सुद्ध प्रत्रोध और प्रेरकत्व दोनों मौझूद हो ठीक है न उस दसाने जब परिपत शक्ती देखते हैं शक्ती जब परिपत में कौन कौन हो प्रेरकत्व हो और सुद्ध प्रत्रोध मतलब प्रत्रोध और प्रेरकत्व हो की अच्छे से जानते हैं जब प्रेरकत होता है और प्रत्रोध होता है परिपत में श्रेणी क्रम में तो वोल्टेज धारा से क्या होता है अग्रगामी होता है या धारा वोल्टेज से क्या होता है पश्चगामी होता है ऐसे भी आप कह सकते हैं और कलांतर होता है उस समय कलां का एल अपान कितना वेटा आर होता है कलांतर उस समय जब परिपत में सुद्ध प्रत्रोद और क्या हो वेटा प्रेरिकत हो उस समय ये कलांतर है और बहुत असपस्ट सब्दों में कह दूँ मैं डिटेल नहीं जाऊंगा उस समय पामर होगा वी आरेमस? मल्टी आई आरेमस? मल्टी कास क्या? फाई जहाँ कास फाई सकती गुणांक है इस कोरोना पेंडेमिक में ये सलेबस से बाहर कर दिया था यह सक्ति गुलान का है ठीक है आप उसके बाद फिर क्या चीज कहते हैं एक बात इसमें और करता हूँ मैं आपसे की इस सक्ति गुलान को कैसे निकालते हैं बहुत सिंपल है देखिए ए अच्छी तरीके साब जानते हैं इस पर क्या रहेगा इस पर रहेगा आपका आर और वी आर बराबर होता है आई इंटू क्या आर ये इस आरी चलिए आप जान नहीं है इसको मैं दिखाया भी अभी थोड़ी देर पहले जब परिपत में यला और कौन था आर था इन दोनों का ये ये था कलांतर कितना बेटा फाई अगर यहां से कास फाई की वैलू निकालो कास क्या फाई तो कास फाई वराबर आधार बटे काट आधार हमारा आर है और काइन हम स्क्वायर प्लस एक्सल का क्या बिटा इसक्वायर बहुत इजिली निकल जाएगा थोड़ा और डिटेल जाना चाहते हैं एक्सल बराबर ओमेगा स्क्वायर एल स्क्वायर इस तरीके से प्रतिरोध और प्रतिबाधा की अनुपात से आप सक्ति हुणांग निकाल लोगे बड़ी आसानी से ठीक है आर वाई जड करके यह आपका बहुत आसानी से निकलने वाला हो गया ठीक है अब आप यहां एक चीज़ जान रहे हैं हर हाल में हर हाल में LR सरकित में वोल्टेज जो हमारा वोल्टेज होता है वो वोल्टेज धारा से LR सरकित में अच्छे से अग्रिगामी होता है, लीडिंग स्टेट में होता है, किसे धारा से, वोल्टेज धारा से लीडिंग स्टेट में होता है, इसका कर्व ट्रेस करके आपको दिखाता हूं, ठीक है, देखिए, बहुत ध्यान से दिखिएगा, हो सकता है, यहाँ पर हमसे सही से ना बने, लेकिन कोशिश करूँगा एक ही बार में बन जाए, देखिए, आप यह तो जाने ही चुके हैं, कि वोल्टेज धारा से क्या है, अग्रिगामी, चुके सर्केट अलार था, तो पहले यह देख लिजे एक एक करके बनाते हैं, वोल्टेज धारा से क्या है, अग्रिगामी है, तो यह देखिए, हलका से इसको इधर बढ़ा लिए पहले, उबहें अपने हल्प के लिए करता हूँ, एक आई, यह आई है, ठिक, डाड़ डाड़ अला, आई, ठिक, अब देखिए वोल्टेज, वोल्टेज अग्रिगामी है, ठिक, यह वोल्टेज हो गया हमारा, और वोल्टेज अग्रिगामी है, ठिक, अब देखिए, काम बन गया हमारा, प, आपने देख लिए, प बराबर होता है, वी इंटू क्या, आई, वी और आई के मल्टी से, कौन बनता है, प बनता है, तो जरा दोर करिए, अपने दिमाग से देखिएगा, थोड़ा सा, सेंस तो आपको लगाना ही पड़ेगा, देखिए, यहां तक की पोजिशन में, ज देखिए, यह आपका है, आई, और यह आपका है कौन, वी, आप देखिए, आई भी पॉस्टिफ, चुकि प बराबर होता है, वी इंटू क्या, आई, वी भी पॉस्टिफ, आई भी क्या है, पॉस्टिफ, तो प भी कैसा होगा, पॉस्टिफ ही होगा, तो इनका में खिसता पी वो पास्टिवी आएगा मैटा पक्का है ये भी प्लस ये भी प्लस तो ये भी कैसा होगा प्लस हो गया अब बात करते हैं नीचे का गौर करो इसको देखो ये इतना ज़रा देखो इसको ये है वी वी तो हमारा पास्टिव है बेटा वी तो हमारा कैसा है अम सॉरी वी हमारा निगेटिव है अम सॉरी वी कैसा है निगेटिव ये नीचे का वी निगेटिव है लेकिन यहां के बाद ये आई कैसा है यहां तक यहां तक ये यहां के बाद ए यहां से जो मैंने बीच में लाइन खीची थी थी ना आई हमार कैसा है पॉस्टिव है लेकिन निगेटिव पॉस्टिव का मलती कैसा आता है निगेटिव आता है यानि पावर निगेटिव हो गया इस बाद यह चोटा सा चक्र है यह वाला पावर पॉस्टिव और यह वाला पावर कैसा है निगेटिव क्यों निगेटिव क्यों कि आई प् फिर देखिए जरासा कहां तक देखिए यहां तक देखिए यहां तक देखिए बच्चेओं यह देखो वी हमारा वी है यह और यह आई है आप देखो दोनों निगेटिव हो गया वी भी निगेटिव ये यहां के बाद से वी भी निगेटिव और कौन भी निगेटिव आई भी निगेटिव अगर आप दोर कर सके होगे तो दोनों क्या है निगेटिव है अगर दोनों निगेटिव है वी भी और कौन भी आई भी दोनों निगेटिव है तो निगेटिव न नेगेटिव का जो पामर आएगा वो कैसा आएगा पास्टिव आएगा फिर उसके बाद देखो मैंने कम्प्रिट नहीं बनाई है जो इतना इधर छूटा है ना वोल्टेज का वो इतना इधर पूरा करना पड़ेगा यह आप देखो फिर हां से चौथे वाले चक्र में ए य हमारा आई कैसा है आई आई जो है यह पास्टिव है एम स्वारी निगेटिव है आई निगेटिव है लेकिन वी यह वी है वी यह कैसा है पास्टिव वी पास्टिव है आई कैसा है निगेटिव तो फिर रिजल्ट कैसा आएगा माइनस में आएगा ए यह तेखो यह इतना फिर से किस में आया माइनस में चोटा से चक्रा मारा समझ सके इस चीज को समझ सके इस चीज को तो यह टोटल हुआ अब आप देखें यह पाजिटी वाया था यह फिर कैसा आ गया नेगेटिग अब आप देखिए अगर थोड़ी सी बात को ले करके धन धन वाले तो बड़े बड़े हैं और रिन रिन वाले दो छोटे छोटे हैं छोटे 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 यानि जब अगर इन चारों का सम निकाला जाए चारों क्या निकाला जाए सम निकाला जाए तो धन धन रिन रिन मिला कर आएगा तो धनात्म की चुकि यह बड़ा है प्लस वाला लेकिन नेट वै सकति-छै आयेगा. जब स्धुद्प्रत्रोध वाले सकति-छैowania जब शुद्प्रत्रोध था. सुद्ध क्या था? प्रत्रोध था. उस समय जो सकति-छै आया था. उससे कम सकति-छै वोगा. किस सरकित में? LR सरकित में. याद रखेगा कि सक्तिछ है कि सरकित में, LR सरकित में कम है, सक्तिछ है सुद्ध प्रत्रोद वाले में, R वाले में, क्यों? ये देखिए, छोटा छोटा ये जो माइनस वाला है, ये टोटल प्लस वाले को क्या कर देता है? कम कर देता है, उस सरकित में मैंने आपको ऐसे दिखाय था पूरी बात समझ में आ गई समझ में आ गई पूरी बात यानि कि सुध्व प्रत्रोथ LR सरकिट में सक्तिछे क्या होता है कम होता है ठीक है ना सुध्व प्रत्रोथ कि तुल्णाने अब देखे प्यारे बच्चो अब हम लोग बात करते हैं वाट ही इंधारा के बारे में इंपोर्टन बहुत है यह बोड इग्याम के लिए वाट ही इंधारा हिंदी में इसको बोलते हैं वाट लेस करेंट एक्चुली यह कॉंसेट है जिसको व्योहार में लाने की कुशिश की जा रही है यह की जा चुकी है जितना आप efficiency रख पाईए इस बारे में समझने की कोशिश करिएगा एक सरकिट है LR और एक सरकिट है LC अगर I'm sorry CR सरकिट LR सरकिट की बात करें तो धारा LR सरकिट में अगर धान दें या एक ऐसा सरकिट लो जिसमें केवल L हो पार मत रखो सिर्फ L हो सुद्ध प्रेरकत हो आपने देखा कि सुद्ध प्रेरकत वाले किस्ट कैसे सुद्ध प्रेरकत वाले जो कौन है सरकिट है उनमें धारा से वोल्टेज 90 अगरगामी होता है यानि कि जो फाई होता है वो कितना अगरगामी होता है और सुद्ध संधारित वाले परिपत्वे आपने देखा इस चीज को फेजर गरफ में कि वोल्टेज से धारा 90 अगरगामी देखा आपने मैं दिखाया आपको सुद्ध धार्ता वाले सरकिट्स में धारा वोल्टेज से 90 अगरगामी थोड़ी गलबड़ी हुई है तरह से फिर से इसको देखते हैं बिटा तिलीट करो इसको फिर से दिखाता हूँ देखिए कि जो ऐसे सरकिट होते हैं जिसमें केवल और सिर्फ केवल प्रेरकट तो L होता है और कुछ ऐसे सरकिट है जिसमें केवल और केवल संधारी तो क्या होता है C होता है जब केवल प्रेरकट तो क्या होता है L होता है तो होता ये है कहानी कि जब केवल प्रेड़कर तो कौन है एल है ऐसी कंडीशन में वोल्टेज धारा से 90 डिग्री अग्रगानी होता है वोल्टेज धारा से 90 डिग्री क्या होता है अग्रगानी या धारा वोल्टेज से 90 अंस क्या होता है पश्चगानी होता है 90 अंस धारा वोल्टेज से 90 अंस पश्चगानी होता है 90 डिग्री यहां पर कलांतर 90 अंस का हूता है और जब परिपत में केवल और सिर्फ केवल कौन होता है उस दसामी धारा वोल्टेश से अगरगामी होती है अगर यह वोल्टेज है तो धारा 90 अगरगामी है धारा नबबे यंस क्या है अगरगामी यानि वोल्टेज नबबे यंस पस चपने है यानि यल वाले परिपतों में जिसमें केवल यल है उसमें वोल्टेज आगे है कितना डिगरी 90 डिगरी किससे धारा से हैं और सुद्र संधारित्र वाले परीपतों में धारा आगे है गतना डिग्री ..90 डिग्री.. किस से ? वॉल्टेस.. यू कहितने है वॉल्टेश पीछे है किस से ? यहांँ पर भी कलांतर कितने डिग्री और अगर सोचसे इसको देखो तो Want a आएगा वी आरेमस आई आरेमस इन्टू कास फाई के अनुसार और कास फाई कितना रखोगे 90 बराबर कितना आएगा जीरो यानि आउसत सक्ति छे सुद्ध प्रेर्कत वाले या सुद्ध संधारित्र वाले धारिता वाले परिपतों में आउसत सक्ति छे कलांतर कितना होने के कारण 90 फेस डिफरेंस 90 डिग्री होने के कारण आउसत सक्ति छे कितना आएगी जीरो आएगी यानि कोई सक्ति 6 होगा ही नहीं, ऐसा ब्योहार में कभी संभव होता ही, लेकि सैधान्तिक रूप शैसा होगा है, कि कलांतर 90 अंस होने के कारण, आउसत सक्ति 6 है, कितना आ गया, जीरो, फेज डिफ्रेंस 90 डिग्री होने के कारण, जो एवरेश एनर्जी लॉस आया, वो कितना आया, जीरो आया, ब्योहार में ऐसा नहीं संभव है, लेकिन सैधान्तिक रूप शैसा संभव है, अगर सुद्ध प्रेरकत्व है, या सुद्ध संधारित्र है, तो कलांतर 90 अंस होने के कारण, आउसत सक्ति 6 पी बार, कितना आ गया, जीरो आ अब ये बात सोचिए, ब्योहार में ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि हर पदार्त का, तार का, जिसका बना है प्रेरकत्व, उस पदार्त का, उस मेटल का, जिसका संधारित्र बना है, उस पदार्त का, उस मेटल का, कुछ न कुछ तो प्रत्रोध होता ही है, तो कुछ न कुछ सक्तिछे होगा सबका अपना कुछ न कुछ सुद्ध प्रत्रोद होता है यल के साथ हमेशा थोड़ी मात्रा में आर मौजूद रहता है सी के साथ हमेशा थोड़ी मात्रा में आर मौजूद होता है उसमें कुछ हुर्जा बे होती है लेकिन अगर उसको भी खतम कर देए, उस आर को माण लिजे, शिद्धान्तों में, कलप्णा कर लिए, उसको भी खतम कर देए, तो संभो हो जाएगा. कोई सकती 6 नहीं होगा. ठीक है? पूरे एक चक्र में, पूरे एक साइकिल के लिए, पूरे एक साइकिल में, जितना प्लस, अतने माइनस ते मिला कितना, जाला से इस बाते को एक और अर्थ में समझते हैं, कैसे? आपको समझाता हूं, अभी जब ग्राफ बनाता हूं, तब आप देखते ज़्याद आच्छे समझ पाएंगे देखिए समझ ये कैसे इसको समझाते हैं आउसाच सक्ति छाय को देखिए ऐसे समझाते हैं माल लिजे परिपत में सुद्ध प्रेर कत्व है जब परिपत में सेम इसी तरीके तब भी बिवहार होगा जब परिपत में सुद्ध संधारित होगा जब परिपत में सुद्ध प्रेर कत्व होगा सुद्ध प्रेर कत्व होगा कैसे देखिए सुद्ध यल हो आप इतना तो पता ही यानते ही हैं कि सुद्ध यल वाले में जो वोल्टेज होता है वो 90 अंस leading state में होता है किस से आई से वी अब देखे इसका ज़रा सा कर्ब प्रेस करते हैं वोल्टेज 90 अंस अगरगामी होता है किस से धारा से ठीक है ना देखे कैसे मैं इसका graph पनाओगा ध्यान से समझेगा गौर करिएगा समझने की कोशिश करिएगा ये ये वी है दाउन से देखे इसमें कौर से इकता ये वी है और ये आई है वी और आई आपने देख लिया अब ज़रा सा गौर करिए पी के बारे में देखिए देख लिजिए आप बोल्टेज में पहले ही 90 अंस हो गया धारा में पान में मैं आपको चार हिस्से में करके दिखाऊंगा पूरे कर्ब को एक दो मांद देखे ये तील और ये चार चार हिस्से में आप देख लें वी भी पास्टिव है और आई भी उपर है देख लिए ये वी उपर और आई भी उपर इतने हिस्से में तो दोनों पास्टिव तो अगर वी भी पास्टिव A भी path supportive ये भी path वी stuff तो पी भी क्या होगा path इसका graph देखें ए Y जी हो गया यूद ये पी हो गया हमारा positive थिक कर अब देखियं उपर देखिये I कैसा है आई उपर positive है蛋呢 positive है कि और वी ये नीचे कैसा है नेगेटिव है तो जो दोनों का p पी आएगा वो निगेटिव ही आएगा है यह अगया है यह निगेटिव है इस भार फिर देखे यहाँ के बाद की कρεडिशन यह V है यह But और यह जो आई है हमारा यह भार के होने के कारण निगेटिव है तो जो P आया वो इस बार निगेटिव निकेटिव से कैसा आ गया पास्टीफ इन दो लुपा हो उपने कि पस्टीफ ही है निकेटिफ आजी से पी हमारा निकेटिफ है यह गया ऊगर यह पकूरा चाहरवारीय और आई जो है попробाक थे हैं निकेटि इफ हमारी अगर वी हमारी हम character काये आए जा ये निगेटिव आ गया ये जब P वाले हैं अब अगर इसको आप समझें तो कैसे यानि बात ये है चार टुकडों में P तयार हुआ है पहला वाला P दुसरा वाला P तीसरा वाला P और चौथा वाला P पहला वाला जो P है वो positive था दुसरा वाला P negative था तिसरा वाला P फिर positive था और चौथा वाला पि जो है वो कैसा है निगेटिव है अब इन चारों को समझा कैसे जाए विज्ञान की तरीके से, logical तरीके से Actually हुआ ये कि जो हमारा प्रेरकत है सुद्ध प्रेर कत वाला परिपत जो है ये सुद्ध प्रेर कत वाला ये वाला जो परिपत है एक बटे चार एक चौथाई में ये एक चौथाई है पूरे पी का ये पूरी साइकल का ये देख लोगी आप गौर करिए एक साइकल ये एक साइकल का मैंने फीगर बनाया है एक स यह voltage और यह current वोल्टेज और current के केवल एक चक्र में पावर का चार दो चक्र बन गया है बन गया है ना दो चक्र सोचिए कैसे मैं बतल पहुँआ है एक चवथाई में वन फोर्थ में यानि इस वाले में वन फोर्थ में इस स्रोत से यानि alternating voltage source से यह यानि कौन प्रेरकत्व बिद्धुत के रूप में लेता है और चुम्बकत्व के रूप में संचित करता है बिद्धुत के रूप में लेता है और किसके रूप में संचित करता है चुम्बकत्व के रूप में और अगले एक चवथाई में यानि इस वाले में इस वाले में अगले एक चवथाई में जो इसने चुम्बकत्व के रूप में संचित किया था वो पुना दे देता है बि ये टोटल मैंटर है तो इस तरीके से क्या हुआ जब लिया तो प्लस में और जब दिया तो माइनस में तो न लिया न दिया नेट मिलाकर कितना हो गया जीरू और सेम कहानी, फिर लिया, बिध्धुत को लिया, चुम्बकत के रूप में संचित किया, तो पलस में हुआ, फिर चुम्बकत को दे दिया, और पुना चुम्बकत के इनरजी कितनी हुए, जीरू, यानि पूरे, यानि अगर सही मायने में कहें, गौर करिएगा, धारा का एक वोल्टेज का एक चक्र, हुआ, और सक्ती का कह चक्र, चार चक्र, सक्ती का चार चक्र, एक बार फिर से समझ दिए, दवेरी लास्ट, यहाँ देखिए, आखरी बार, यह देखिए, धारा का एक चक्र, वोल्टेज का एक चक्र, और सक्ती का चार चक्र इतने में ही, यह, सक्ति का चार चक्र, जब प्रिर्कत ने लिया, फिर प्रिर्कत ने दिया, लिया तो positive, विध्धुत लिया था, और चुमकत के रूप में संचित किया, तो positive, फिर यही चुमकत जो है, पुना दे दिया, किसके रूप में, विध्धुत के रूप में, खतम हो गया चुमकत वाला दे दे रहा है बिद्धुत के रुप में फिर कैसा नेगेटिव नेट कितना हो गयाक being that's all यह कुल complete हो गया क्यासि की साइकल में और जाचै कितना होती है जिरो होती है जब परिपत में सुध प्रेर्कत अत्वा सुध क्या हो संधारिफ्स्तर हो